यह कहानी एक छोटे से जंगल की है उस जंगल में रानी कवी और राजुकवा रहते थे वे बहुत ही बुरे थे वे पक्षियों का जीना हराम कर रखा था वह दिन भर जंगल में घोमते और उसे जिस पक्षि का दाना या अंडा मिलता उसे उठा कर ले जाते अगर कोई पक्षि उसे इसके लिए कुछ कहते तो वह साफ इंकार कर देते एक दिन दोनों अपने घोसले में बैठे होते हैं राजुजी बहुत दिन हो गए हैं किसी पक्षि का अंडा खाय भी अब मुझे कमजोरी सी लग रही है अगर मैं कोई अंडा खा लिया तो ये कमजोरी दूर हो जाएगी पर अब तो पक्षियों को भी पता चलने लगा है कि हम उनके घर से चोरी करते हैं इसलिए सभी सतर्क हो गये हैं तो क्या हो गया अगर उनको पता चल ही गया है तो मैं कौन सा उनसे डरने वाला हूं मगर हाँ वह पक्षि ही हमसे डरते हैं पर यह अच्छा है अगर वे हमसे डरते रहेंगे तो हमारा गुजारा भी अच्छे से होगा इधर तुनी चडिया अपने घोंसले में इंडे दे रखे थी और इसका अच्छे तरह से खैयाल रख रही थी क्योंकि उसे पता था कि इस जेंगल में अंडे चौर की कोई कमी नहीं है इसलिए अपने अंडे को कभी भी छोड़ कर कहीं नहीं जाती पर एक दिन उसे धके अंडे को भी नहीं छोड़ती वह उसे तोड़कर खा जाती है फिर कुछ समय के बाद जब चिडिया वहां आती है तो वह देखती है कि उसके सभी अंडे टूटे हुए हैं उसे देखकर वह रोने लगती है मैं इसे पत्तू से ढखकर गई थी फिर भी किसकी नजर मेरे अंडू पर लग गई हो ना हो या रानी कवी का काम होगा फिर टूने चिडिया कबुटर और तोथे के पास जाती है क्या हुआ टूने तुम परेशान क्यों हो क्या बताओं कबुटर भाई उस बुरी रानी कवी ने मेरे आंडे को बरबाद कर दी और मेरे सारे सपने तोड़ दिया मैं आपके पास इसलिए आये हूँ वह मेरे साथ ऐसा कई बार कर चुकी है पर कोई ऐसा नहीं कि जाकर उनसे बात कर सके तुम चिंता मत करो चिडिया बहन हम सब मिलकर उनसे बात करने जाएंगे वह परती दिन किसी ना किसी पक्षी का नुकसान कर देता है और नुकसान करके चला जाता है अब नहीं चलेगी उसकी दावागरी, हम उसे इस तरह नुकसान करने नहीं देंगे उसके बाद सभी पक्षी कवे के घर जाते हैं, सारे पक्षियों को देखकर रानी कवे थोड़ा सा आश्यर्ज होती है तब वो राजु कवे के पास जाती है क्या हुआ रानी, तुम, लगता है तुम कुछ घबराई हुई हो राजु जी, देखो, बहुत से पक्षी हमारे घर पर आये हैं लगता है उन्हें हमारे कर्दूत का पता चल गया है लगता है अब वे सभी जाग चुके हैं अब क्या होगा? अरे कुछ नहीं होगा, ये सब तो हमसे डरते हैं मैं भी देखता हूँ, ये क्या कर लेंगे हमारा फिर सभी पक्षी दोनों के पास आ जाते हैं और तुटा बोलता है हम सब तुम से बात करने आये हैं ये कौन सा तरीका है? कि तुमने जंगल में सब का जीना हराम कर रखा है अब हम ज्यादा बर्दास नहीं कर सकती तुम ये सब छोड़ दो नहीं तो सारा हिसाब अभी चुकता कर लेंगे अब कोई ज़रोत नहीं है इनसे आराम से बात करने की मैं तो कहता हूँ कि उठाओ सब डंडे और इसे सीधा कर दो फिर टूनी बोलती है नहीं नहीं भाईयो तुम सब इस तरह से बात मत करो हम इनसे लड़ाई करने नहीं आये हैं मैं इनसे बात करती हूँ रानी कवी क्या तुम्हें पता नहीं कि हम पक्षियों को अपने वंडू से कितना प्यार होता है तुम खुद भी तो अंडे देती हो फिर तुम कैसे मेरे अंडे को नुकसान पहुँचा सकती हो अगर मेरे अंडू की जगह तुम्हारे अंडे होते और कोई उसे नुकसान पहुँचाता तो तुम्हें कैसा लगता चिडिया लगता है तुम सब को कोई गलत वहमी हुई होगी मुझे क्या जरूरत है दूसरों के अंडे को नुखसान पहुचाने की मैंने यह सब नहीं किया अरे जाओ जाओ तुम सब यहां से हम तुमसे डरने वाले नहीं है बड़े आये हमसे बात करने लगता है अभी तक तुमको आकल नहीं आई है हम तो इस बार तुमको छोड़ देते हैं अगर तुमने फिर इस तरह की हरकत करने की कोशिश की तो हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे फिर सभी वहां से चले जाते हैं और एक जगह बात करने लगते हैं तोटे भाई लगता है रानिया और राजु कवे को कोई बात समझ में नहीं आई है वह तो उल्टा हमें ही डाट कर भगा रहे थे मुझे तो लगता है कि इसका कोई दूसरा रास्ता निकालना पड़ेगा तुम ठीक का रहे हो कवुतर भाई मेरे पास एक उपाए है हम सब मिलकर पहाड़ी पर उल्लू के पास जाएंगे मैंने सुना है कि ये कवे उल्लू से बहुत डरते हैं हम जाकर उन्हीं से मदद मांगते हैं फिर अगले दिन तोटा और कवुतर पहाड़े की और और कवों ने मुसीबत का पहाड़ तोड़ दिया है इसलिए हम पक्षियों का घर से भी निकलना मुश्किल हो रहा है हम जैसे ही घर से निकलते हैं वे कवे हमारा नुकसान कर देता है कभी तो दाना लेकर भाग जाता है और कभी हमारे अंडे को तोड़ कर खा जाते हैं इसलिए हमें आपकी मदद की जरूरत है अगर आप इन्हें अपनी भाशा में समझाएंगे तो वह बहुत जल्द ही समझ जाएगा अच्छा तो ये बात है तुम सब चिंता मत करो हम उसकी अच्छे तरीके से खबर लेंगे बस एक बार मुझे उसके पास ले चलो फिर उल्लू तोता और कभुतर के साथ कभी के घर की और रवाना हो जाते हैं कुछ समय बाद हुए कभी के घर पर पहुँच जाते हैं क्या बात है कभू तुम दोनों की बहुत शिकायत सुन रहा हो तुम इन पक्षियों पर जुल्म क्यों करते हो नहीं नहीं उल्लू जी लगता है आपको किसी ने गलत खबर दिया है हम भला ऐसा क्यों करेंगे अपने ही जंगल के पक्षियों को क्यों परिशान करेंगे ये सब तो हमारे पडोसी है और पडोसी को भला कौन तंग करता है हो सकता है टूने चिडिया ने आपसे शिकायत की होगी क्योंकि उसके अंडे को कोई नुकसान कर दिया है इसलिए वो सब को लेकर मेरे घर आई थी तो मैंने मना कर दिया था शायद इसलिए उन्होंने ही शिकायत की होगी हम पर विश्वाच करें उलू जी हमने ऐसा कोई काम नहीं किया तुम दोनों कान खोल कर सुन लो मेरी बात तो तुम्हें मानने ही पड़ेगी क्योंकि जंगल के सभी पक्षी ने मुझे पर भरोसा किया है और मुझे ही फैसला करने को कहे हैं इसलिए मुझे फैसला करना ही पड़ेगा और मेरे फैसला ये है कि तुम दोनों को यह जंगल छोड़ कर जाना होगा और अगर तुम शाम तक यहां से नहीं गए तो फिर हम तुम दोनों को मार डालेंगे यही हमारा फैसला है अब यह फैसला नहीं बदल सकता ठेक है उल्लू भाई आपका जो फैसला है हम उसे मानने के लिए तैयार है पर आप सब हमें मारे नहीं हम जंगल छोड़ कर चले जाएंगे उसके बाद उल्लू और सभी पक्षियां वहां से चले जाते हैं फिर कवे भी वहां से जाने की तैयारी शुरू कर देते हैं चलो रानी अब हमें यहां से जाना ही होगा नहीं तो अब यह पक्षियां हमें नहीं छोड़ेंगे पर राजु जी अब हम कहां जाएंगे हमारे पास तो इसके अलावा दूसरा घर भी नहीं है और किसी नई जगा पर जाकर बसने के लिए हमें तो बहुत समय लग जाएगा जाना कहा है मेरे भाई दूसरे जगल में अकेले रहते हैं हम दुनों वहाँ उनके बास चलते हैं फिर रानी अब राजु कुवे जगल छोड़कर दूसरे जगल अपने भाई के पास चले जाते हैं अरे लगता है मेहमान आये हैं क्या हुआ आज अपने भाई की याद कैसे आ गई वैसे तो बहुत दुनों से मेरे घर की तरफ देखा तक नहीं भाई हम मुस्यबत में हैं इसलिए आपके पास आये हैं रानी कवी ने जंगल के बहुत से पक्षियों के अंडे खा लिये इसलिए सभी पक्षियों ने मिलकर हमें जंगल से निकाल दिया हमारे पास कोई दूसरा उपाई नहीं था इसलिए हम आपके पास रहने के लिए आये हैं अच्छा क्यों हो छोटे तुम यहां आकर तुमने ब बिमार हूं इसलिए मुझे भोजन लाने में काफी परैशानिया होती है इसलिए में चाहता हूँ कि तुम यही रहो और मेरे लिए थोड़ा थोड़ा भोजन लेकर आया करो ठीक है वड़े भाया अब हम अपने भोजन के साथ साथ आपका भी भोजन लेकर आएंगे और हम स भाई के घर के पास ही अपना गोंसला बना लेते हैं अब राजू कव्वा बहुत बदल जाता है वह पहले जैसा बुरा कव्वा नहीं रहता है अपना अलग घोंसला के बाद भी वह अपने भाय के लिए भोजन लाता फिर इस तरह कुछ दिन भीट जाते हैं तब राणी कवी दो अंडे देती है राजो जी आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैंने बहुत दुनों के बाद अंडे दिया है ये अंडे कितने खुबसूरत है जब इस अंडे से बच्चे निकलेंगे तो कितना अच्छा लगेगा अब मैं इसके अच्छी तरह से ख्याल रखूंगी क्योंकि ये हमारे जान से भी प्यारा है राणी तुम इस अंडे का अच्छी तरह से ख्याल रखना तुम इसे छोड़कर कभी बाहर मत जाना आज से मैं तुम्हारे लिए भोजन लाओंगा तुम्हें बाहर जाने की कोई जरूवत नहीं है एक दिन राजु कवा भोजन लाने बाहर गया हुआ था तभी रानी को बहुत ज्यादा प्यास लग जाती है तभी बड़े भाई के पास जाती है बड़े भाईया, मुझे बहुत प्यास लगी है और राजू भी भोजन लाने गए हुए है इसलिए आप पुछ समय मेरे अंडे को देखें मैं नजी से पानी पिकराती हूँ फिर रानी कवी बड़े भाईया को अंडे के पास रख कर चली जाती है अरे मुझे बहुत ज्यादा भूक लग रही है छोटे भोजन लाने गया हुआ है पर वह कब आएगा पता नहीं मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ अगर मैं ये अंडे खा लूँ तो थोड़ी सी ताकत आ जाएगी और रही बात अंडू की तो फिर रानी अंडे देदेगी चलो मैं अभी अंडे खा लेता हूँ फिर वे अंडे को खा जाते हैं उसके बाद बोलते हैं अरे अब तो पेट भर गया है अब नेंद भी आ रही है चलो अपने छोटे के घर पर ही कुछ देर आराम कर लेता हूँ ऐसा करकर वह वही सोजाता है थोड़ी देर बात जब रानी कविया अपने घोशले में वापस आती है तो वह देखती है कि उसके अंडे तो तूटे हुए हैं और छिलका वही पड़ा है तब वह बोलती है अरे आपने ये क्या किया आपने मेरा ही अंडा खा लिया आपको तो मैं अंडा की रक्षा करने के लिए रखा था अगर मुझे पता होता तो मैं कभी आप पर भरोसा नहीं करती वर्शु बाद मैंने ये अंडे दिया था और आपने उसे नुकसान कर दिया मेरे सपने को तो या कहा कर वहाँ से चले जाते हैं और रानी कभी वहाँ बैठे बैठे रोती रहती है फिर कुछ समय के बाद राजु कवाँ वापस घर आ जाता है वो रानी को रोता देखकर परिशान हो जाता है क्या हुआ रानी इतना क्यों रो रही हो और इन अंडू को क्या हो गया इसे कौन तोड़ दिया राजुजी ये तुम्हारे बड़े भईया का किया धरा है ये सब मैं उन पर भरोसा करके उनको यहां छोड़कर पानी पीने गई थी अब मुझे एहसास हो रहा है कि जब मैं दूसरे पक्षियों का अंडा तोड़ती तो उसे कितनी तकलिफ हो रही थी देखो ना कुदरत का करिश्मा हमें अपने किये का सजा मिल गया उसके बाद फिर वे दोनों एक अच्छे कव्ये बनकर रहने लगते हैं किसी जंगल में टूनी चडिया एक पेड़ पर रहा करती थी उसी पेड़ के सामने ही एक पेड़ पर कालू कववा का गोंसला था कालू कववा बहुत ही कामचोर और सुस्त था वह पूरे दिन गोंसले में सोया रहता और जब उसे भोक लगती तो यहां वहां पक्षियों के दाने चुरा कर खा लिया करता था वहीं टूनी चडिया बहुत ही मेहनती थी टूनी चडिया के अंडू में से बच्चे बाहर निकलने का समय हो रहा था इसलिए टूनी चडिया अपने आने वाले बच्चों के लिए दाना जमा कर रही थी अरे मेरे घोंसला तो बहुत ही कच्चा है और बरसाथ का मोसम भी बहुत करीब है अगर मैंने अपना घोंसला पक्का नहीं किया तो मेरे अंडे खराब हो जाएंगे टूनी चडिया बहुत मेहनत करती थी जिससे कुछ ही दिनों में टूनी चडिया ने अपना एक पक्का घर बना ली थी और अब टूनी चडिया को बरसाथ के आने का कोई चिंता ना थी अब तो मैंने अपना पक्का घर तैयार कर लिया है अब मेरे बच्चे बारिश में नहीं भीगेंगे और दूसरे तरक उस कामचोर कालू कवा को कोई फिक्र ना था वह बस अपने घोसले में पूरे दिन आराम करता रहता था एक दिन टोनी चडिया कालू कवा के पास आती है और उससे कहती है कालू भया अब ऐसी भी क्या सुस्ती हर वक्त आराम करते रहते हो कुछ तो काम किया करो बरसात का समय करीब है मैंने तु अपना घर पक्का कर लिया है तुम भी अपना घर पक्का कर लो बरसात से पहले वरना कहां रहोगे तुम ए चिडिया तुमने अपना घर पक्का कर लिया तो तुम मुझे सीख देने आई हो तुम मुझे काम मत बताओ जब बारिश होगी तो मैं देख लूँगा जाओ यहां से मेरी नीन खराब करने आ गई कालू कवे की ऐसी बाते सुनकर टोनी चिडिया उदास होकर अपना घर वापस आ जाती है मैंने तो कवे भया की अच्छाई के लिए बोला था और कवे भया तो मुझे पर ही गुसा हो गए दिन बीटते गई फिर टोनी चिडिया के अंडू से चार बच्चे निकले जिसे देख कर टोनी चिडिया बहुत खुश थी अब बस बारिश होने ही वाली है मेरे बच्चे भी हो गए अब मुझे कोई जिन्दा नहीं है एक दिन तेज हवा के साथ तेज बारिश होने लगती है चिडिया की मेहनत रंग लाई बारिश की एक बूंद भी चिडिया के घर के अंदर नहीं आ पाया जबकि दूसरी तरफ कालू कववा का गोसला पानी से पूरी तरह भर चुका था कालू कववा बारिश में भीग रहा था और ठंड से काप रहा था अरे ये क्या हो गया गोसला तो पानी से भर गया है और मुझे बहुत ज़्यादा ठंड भी लग रही है अब मैं क्या करूं हाँ ऐसा करता हूँ टूनी चिडिया का घोसला पक्का है मैं वही चला जाता हूँ और कुछ दिन वही पे रह जाता हूँ फिर कालू कवा टूनी का घर जाता है और उसके दर्वाजे में दस्तक देता है कौन है कौन है दर्वाजे पर अरे चिडिया बहन मैं तुम्हारा कालू भईया हूँ दर्वाजा खोलो मेरा घोसला पानी से पूरी तरह भर गया है और मुझे बहुत ज्यादा ठंड भी लग रही है तुम मुझे अपने घर में आ जाने दो ना फ्लीज तुनी चिडिया बहुत दयालू थी वह जल्द ही अपने कालू भईया को अपने घर के अंदर बुला लेती है कौवे भईया जब तक बारिश नहीं रुकती आप मेरे घर पे रुक सकते हो जब बारिश रुक जाएगी तो हम दोनों मिलकर तुम्हारा घोसला दवारा से बना अभी आप आराम करो कालू कवा टुनी चिडिया का घर देखकर हैरान रह जाता है और वह सोचता है अरे वाह टूनी चिडिया का घर तो बहुत अच्छा है वैसे भी टूनी चिडिया भी बहुत अच्छी है फिर कालू कवा टूनी चिडिया के विस्तर पर सो जाता है फिर तीन दिनों के बाद बारिश रुक जाती है, मौसम बहुत ही खोब सुरत हो जाता है, हर तरफ से चिडियों के चहचहाने की आवाज आने लगती है, फिर टूनी चिडिया कालू कवा से कहती है, कालू भया, बुरा मत मानना, बारिश रुक गई है, अब हम दोनों आपका घोसला दोबारा से बना सकते हैं, कालू कवा बहुत ही आलसी और सुस्त था, वह तूनी चिडिया की ये बात सुनकर परिशान हो जाता है, और मन ही मन कहता है, इतनी जल्दी बारिश रुक गई, इस तूनी चिडिया के घर में तो बहुत मज़ा आ रहा था, कितना सुकून से मैं इसके घर में सोया हुआ था, लेकिन अब तो तूनी चिडिया मुझे घोसला बनाने को कह रही है, फिर कालू कवा बहाना बनाते हुए तूनी चिडिया स ऐसे मुझे बुखार हो गया है और मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। आज मैं घोंसला नहीं बना सकता। मुझे माफ करना कवे भया, मुझे नहीं पता था कि आप बीमार हो। जब आप ठीक हो जाओगे, तो हम आपका घोंसला दोबारा से बना लेंगे। ये चिडिया कितना बेवकूब है मैंने कितनी आसानी से इसे बेवकूब बना दिया तिर अगले दिन टोनी चिडिया कालू कवा से कहती है कवे भया मैं जरा कुछ काम से बाहर जा रही हूँ थोड़ी देर लग जाएगी आप जरा मेरे बच्चों का ध्यान रखना तुम बिल्कुल चिंता मत करो टोनी चिडिया मैं अच्छे से तुम्हारे बच्चों का ख्याल रखोंगा कवे की बात सुनकर टोनी चिडिया अपने काम में चली जाती है और कालू कवा आराम से टूनी चडिया के बिस्तर पर सो जाता है टूनी चडिया के बच्चे खेल रहे होते हैं टूनी चडिया के बच्चों के चहचहाने की आवाज से कालू कवा की नेंद खराब हो जाती है जिससे कालू कवा को गुसा आ जाता है अरे बच्चो तुम सब चहचहाना बंद करो, मुझे बहुत नीद आ रही है, मुझे आराम से सोने दो, नहीं तो मैं तुम सब को चील बहन के हवाले कर दूँगा कालू कववा की धमकी सुनकर टूनी चडिया के सारे बच्चे बहुत डर जाते हैं दूसरे दिन टूनी चडिया जब कववा के घोसले के लिए तिनका लेकर आती है, तो वह देखती है कि कालू कववा ने उसका सारा आनाज खा लिया है फिर भी टूनी चडिया कालू कववा को कुछ कहे बिना ही सो जाती है अगले दिन टूनी चडिया कवव का घोसला तयार कर देती है और फिर कालू कवव से कहती है कवव भया मेरे साथ चलो मुझे कुछ दिखाना है तुम्हें फिर टूनी चडिया कालू कवव का उसके घोसले के पास लेकर जाती है कालू कवा टूनी की ये बाते सुनकर गुस्से में आ जाता है और मन ही मन कहता है अरे ये चिडिया तो बहुत होशियार निकली अब मैं इस घोसले में कैसे रहूंगा मुझे तो टूनी चिडिया के आराम दायक बिस्तर में सोने की आदत लग गई है फिर टूनी चिडिया वहां से चली जाती है कालू कवा को अपने घोसले पर बिलकुल ही अच्छा नहीं लग रहा था फिर वह टूनी चिडिया के घोसले के पास जाता है और टूनी चिडिया से जूट बोलता है तूनी चडिया तूनी चडिया मेरे घोसले में साप आ गया था इसलिए मैं वहाँ से भाग कर तुम्हारे घोसले में आ गया हूँ लेकिन तूनी चडिया उसकी सुस्ती को देखकर समझ जाती है कि इस बार कालू कवा तो जूट बोल रहा है इसे मेरे घर में खाना खाने और सोने की आदत लग गई है फिर टूनी चिडिया ने कालू कवा को सबक सिखाने का फैसला कर लिया फिर टूनी चिडिया कालू कवा से कहती है कवे भाया मेरे बच्चे बहुत बिमार है और वो सो रहे हैं बिस्तर भी खाली नहीं है, आप कहीं और चले जाओ, मेरे बच्चे आपकी आवाज से परिशान हो जाएंगे कालू कवा टोनी की ये बाते सुनकर वापस अपने घोसले में आ जाता है अरे इस टोनी चड़िया को क्या हो गया, उसने अपने घर जाने से मुझे मना क्यों कर दिया अब तो मुझे बहुत भोख भी लग रही है, अब मैं कहां से खाना खाऊं कालू कवा बहुत भोखा था, लेकिन उसे खाना ढोंडने में बहुत ही सुस्तिया रहा था अगले दिन फिर से कालू कवा टोनी के घर के बाहर आता है, लेकिन इस दिन भी टोनी चड़िया कुछ न कुछ बहाना बना कर उसे वहां से जाने को कहती है अब तो कालू कवा बहुत ही परेशान हो गया था, वह भोख से बिलक रहा था जब उसे कोई उपाई ना मिला तो फिर वह मेहनत करके अपना दाना खुद ढूंडने लगा और अपना पेट भरने लगा कवे की मेहनत देखकर टोनी चड़िया बहुत ही खुश हो जाती है कुछ ही दिनों में कालू कवा भी मेहनत करके टोनी चड़िया की तरह एक पक का घर बना लेता है और फिर अपनी जिन्दगी खुशी खुशी बिताने लगता है दोस्तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहिए बलकि मेहनत करके जिन्दगी जीना चाहिए टोनी चड़िया बहुत मेहनती पक्षी थी इसलिए उनका एक अपना लकडियों का बिजनस था देखो बेटा आज तुम ताल खालो चाल मैं तुम्हें कल बना दूँगी मम्मा मुझे नहीं खाना खाना और बस मुझे लकडियों का जूला चाहिए आप मुझे लकडियों का जूला बना दो हाँ बेटा मैं बना दूँगी लकडियों का जूला बरसात का मोसम भी आने ही वाला है सारे पक्षी मुझे अब घर बनवाएंगे उसी जंगल में कालू कवा भी रहता था कालू कवा टूनी के लकडियों के बिजनस से बहुत जलता था पापा मानोचिडे ने मुझे बताया है कि बरसात के मुसम में टूनी आंटी से सारे पक्षी घुंसला बनवाएंगे तब तो टूनी आंटी के पास काफी सारे पैसे आ जाएंगे और टूनी आंटी मानोचिडे को एक लकडियों का जूला बना देंगे आप तो रोजाना थोड़ा सा भोजन लाते हो आखिर मेरी खाहिशे कौन पूरी करेगा अरे बेटे तुम चिंता क्यों करते हो तुम देखना मैं तुम्हें मानोचिडिया से भी अच्छा जूला ला दूँगा जा वेटे जाके पढ़ाई करो तुम हमेशा बातु में लगे रहते हो फिर राजु कववा वहां से चला जाता है कालू जी मैं टूनी चिडिया से बहुत परिशान हूँ टूनी चिडिया हर बार अपने बेटे को कुछ न कुछ बना कर देती है तो फिर राजु कववा हमसे उसी चीज को मांगने की जिद करता है काश टूनी चिडिया ये लकडियों का कारोबार ही नहीं कर रही होती रानी पिछले साल भी टूनी चडिया ने मुझे गंदुम की चोरी पर चील महराज से पकड़वा दी थी मुझे उसे बदला लेना है और मैंने सोच लिया है इस बार बर साथ में मैं टूनी चडिया के लकडियों के अब्यापार चलने ही नहीं दूँगा मेरे पास बहुत बढ़ियां बढ़ियां उपाय है जिससे कोई भी पकषि टूनी चडिया से अपना घर नहीं बनवाएगा दूसरी तरफ जंगल की सारी पकषियां टूनी चडिया के पास आते हैं टुनि चडिया हर बार की तरह इस बार भी हम अपना लकडियों का मजबूत घर बनवाने आये हैं हाँ हाँ पक्षियो बहुत अच्छा हुआ कि तुम सब यहां पर आ गए मुझे तुम सब पक्षियों को कुछ बताना भी था क्या हुआ टुनि चडिया क्या बात है पक्षियो इस बार लकडिया काफी ज्यादा महंगी हो गई है अगर आप सब चाहें तो दूसरे जंगल जाकर पता भी कर सकते हैं मैं इस बार घर बनाने के थोड़े ज्यादा पैसे लूँगी अरे बाप रे बाप टुनि चडिया ये लकडिया तो दिन बादिन महंगी हो दी जा रही है लेकिन अब क्या करें घर बनाना भी तो जरूरी है ना ये लो टुनि चडिया हम सब पक्षियों के पैसे हैं इसमें कल से तुम हमारा काम शुरू कर देना टूनी चडिया बहुत खुश हो जाती है क्योंकि अब उसके पास बहुत सारा काम आ गया था अगले दिन कालू कवा और रानी कवी मिलकर मिट्टी के कुछ घर बना लिये थे रानी अब देखना सारी पक्षिया अब मुझसे ही मिट्टी का घर खरी देंगे जिससे टूनी चडिया के लकडियों का कारोबार फारन ही बंद हो जाएगा वैसे कालू जी हमने ये मिट्टी के बहुत ही कच्चे कच्चे घर बनाए हैं ये कवे भी तूट सकते हैं इससे क्या फरक पड़ता है रानी हमने एक बार घर बेच लिया उसके बाद तूटे फूटे उससे हमें क्या लेना देना अरे अरे पक्षियों आओ आओ जल्दी आओ और ये सस्ते सस्ते मिट्टी के घर ले जाओ कालू कवे की आवाल सुनकर जंगल की सारी पक्षियों फ़वरण उसके पास आजाते हैं अरे कालू कवे क्या बात है ये कौन सी मिट्टी के घर बेच रहे हो तूँ अरे जंगल की पक्षियों ये मिट्टी का घर है और मैं सिर्फ इसे पांच रुपय ही में बेच रहा हूँ क्या सिर्फ पांच रुपय में लेकिन कालू कवे टूनी चिडिया तो हमारा घर पूरे पूरे बीस रुपय में बना रही है हाँ तो तुम सब को नहीं पता टूनी चिडिया तुम सब को लूट रही है मैंने पता कर लिया है दूसरी जंगल में लकडिया मिट्टी का घर खरीद लो और ठोनी चिडिया से जाकर कर अपने अपने पैसे वापस ले और फिर देखना ढूनी चिडिया को अपने देखे क्या की सजा मिल जाएगी रहुए कालू कववे एकदम ठीक कह रहा हुआ है चलो चलो पक्षियों, हम एक एक करके अपना-पना मिट्टी का घर खरीद लेते हैं और फिर क्या था, जंगल की सारी पक्षियां कालू कवे की बातों में आकर एक-एक मिट्टी का घर खरीद लेते हैं ठुनी चुडिया तुम हम सब के सारे पैसे वापस करो तुम धोखे बाद हो धोखे बाद हम सब पक्षियू को हर वार बेवकूब बना कर हमसे पैसे लूटती हो तुम परन्तों अब कालो कवे ने हमारी आखे खोल भी है अरे तोते ये क्या कह रहे हो क्या बात से आखिर मुझे बताओ तो तुनी चडिया तुम सस्ती लकडियों को महंगे बता रहे हो और हमसे ज्यादा पैसे लूट रहे हो इसलिए तो हम कालो कवे से उसके बनाए विए मिट्टी के घर खरिग लिए हैं और वो भी पता है सिर्फ और सिर्फ पांच रुपे में हाँ हाँ तुनी चडिया जल्दी दिन ही जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है जंगल की सारी पक्षियां और कालू कवा भी अपने अपने मिट्टी के घर में आराम से बैठे हुए होते हैं तेज बारिश के कारण कच्य मिट्टी के घर गीले हो जाते हैं और वो तूट जाते हैं जिससे जंगल की सा आरे आरे रानी ये क्या हो गया पूरी घर तो बारिश में खराब हो गया इसका मतलब जंगल की सारी पक्षियां भी बारिश में हम लोगों की तरह भीग रहे होंगे हाई रे कालू जी ये तो बहुत बड़ी गड़़ी हो गई अब तो सब बक्षी गुस्से में हमारी तरफ ही आ रहे होंगे मैं तो कहती हूँ कि हम सब जल्दी से जंगल छोड़के ही भाग जाते हैं हाँ हा रानी तुम एकदम ठीक कह रही हो चलो चलो भागो जल्दी से राजू को लो और यहां से भागो और फिर कालू कववा का परिवार जल्द ही वहां से भाग जाते हैं कुछ ही देर में जंगल की सारी पक्षियां कालू कववे के घर में आ जाते हैं सारी पक्षिया काफी ज़्यादा गुस्से में होते हैं देखो पक्षियो कालू कवे का भी मिट्टी का घर खराब हो गया कहां है ये कालू कवा लगता है भाग गया वो कालू कवा हमारे सारे पैसे लेकर यहां से भाग गया धोखा दिया है उसने हमें हाँ पक्षियो अगर हमने टूनी चिडिया से अपना घर बनवा लिया होता तो आज हमारी ये हालत नहीं होती और हम सब बारिश में नहीं भीगते तब ही टूनी चिडिया वहां से गुजर रही थी उसने कालू कवे के घर के पास जंगल की सारी पक्षियों को देखकर उसके पास आ जाती है पक्षियो क्या हो गया है यह पारिश में आप सब क्यों भीग रहे हैं तुनी चिडिया हमें माफ कर दो हमने कालू कवे की बातों में आकर तुम्हें गलत समझा और तुम्हारे मजबूत लकडियों का घर छोड़कर कालू कवे का ये कमजोर घर खरिद लिया जो जरा से पानी हमारे सारे पैसे लेकर यहां से भाग गया आखिर हम सब पक्षि जाये। पक्षियों तुम सब कालू कवे की बातों में आकर मुझे पर भरोसव नहीं किया और मुझे ही आप लोग ने धहोख्या बाने का लेकिन पिर भी मैं तुम सब को माफ कर रही हूँ और हाँ तुम सबको ठीक ही सजा मिल रही है और कालू कोवा तुम्हारे पैसे लेकर भाग गया और जहां तक बात है घर बनाने की वो तो मेरे पास अब समय नहीं है क्योंकि कल मैं दूसरे जंगल उल्लू सेट का घर बनाने जा रही है और वो भी पूरे पूरे सा रुपिय में यह कहकर टूनी चिडिया वहां से चली जाती है और टूनी चिडिया को अपनी मेहनत का फल मिल जाता है और जंगल की बेवकूफ कख्षियों को उसके किये की सजा मिल जाती है